हे गाइस, कैसे हैं आप लोग? I hope you guys doing great और आशा करता हूं कि आप सभी का हालत काफी अच्छा होगा एंड आप लोग कंटिन्यू प्रिपरेशन कर रहे होंगे अपने एग्जाम को टारगेट करते हुए। So dear student, welcome back once again to daily job update series. और मैं आप लोग के लिए बहुत ही अच्छा और एक जॉब लेकर आया हूँ। ये आ रहा है बिहार के तरफ से, एनआईटी का जॉब है। आप लोग को जो ये पोस्ट रहेगा वो जेई लेवल का रहने वाला है, ठीक है। अगर मैं बात करता हूँ इसमें जो जॉब है ये आपका परमानेंट रहेगा। जो पे ग्रेड रहने वाला है वो बयालीस सौ के आसपास आपको मिलेगा। फ्रेशर अप्लाई कर सकते हैं, यहाँ पे कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है। इसमें अगर आप बीई किए हो, B.Tech किए हो, Diploma किए हो, आईटीआई किए हो, कंप्यूटर साइंस से रहे या मैकेनिकल से या इलेक्ट्रिकल से या सिविल से, सबके लिए यहाँ पे पोस्ट है, वैकेंसी है और ये ऑल इंडिया अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए डिटेल में डिस्कशन करते हैं इसके बारे में। तो आप देख सकते हो national institute of technology Patna यानी एनआईटी पटना के तरफ से आ रहा है ये आपका वैकेंसी। अगर बात करा जाए कि टेक्निकल असिस्टेंट का है, ठीक है, ये टेक्निकल असिस्टेंट का पोस्ट है, लेकिन इसमें जो आपको पे ग्रेड मिलेगा वो बयालीस सौ का मिलने वाला है। जो आपको जेई में मिलता है ना, सिमिलरली आपको उसी पे ग्रेड का मिलने वाला है। लेवल सिक्स के अकॉर्डिंग जो सेवन सीपीसी होता है उसके अकॉर्डिंग, और जो पे बैंड होता है वो नौ हज़ार से लेकर नौ हज़ार तीन सौ से लेकर चौंतीस हज़ार आठ सौ, और इसमें जो आपको सैलरी मिलेगा वो लगभग लगभग आपका पैंतालीस हज़ार से स्टार्ट होता है। तो आप देख सकते हो कि आप लोग को बेसिकली जेई लेवल का ही आप लोग को वैकेंसी देखने को मिलेगा और साथ ही साथ ये आप लोग का रेगुलर बेसिस पे जॉब रहने वाला है, यानी कि परमानेंट जॉब रहेगा। तो अगर आप एनआईटी जैसे इंस्टीट्यूट में काम करना चाहते हो एज ए टेक्निकल असिस्टेंट, है ना, तो आप इसके लिए जा सकते हो। ये इसमें आप लोग का सिविल का, मैकेनिकल का, इलेक्ट्रिकल का, ठीक है, कंप्यूटर साइंस का, इसके अलावे आईटीआई का भी कुछ वैकेंसी है, जिसमें आप देख सकते हो टेक्नीशियन वाला जो वैकेंसी है जिसमें अट्ठारह आपका पोस्ट देखने को मिल रहा है, ये आईटीआई वाले कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, आईटीआई वाले, ठीक है, समझ आए मेरी बात की नहीं? चलिए इसमें अगर बात कराई जाए तो पे ग्रेड आपका दो हज़ार है, जिसका सैलरी अगर बात करा जाए तो पच्चीस हज़ार से लेकर तीस हज़ार मिलेगा अगर आप आईटीआई किए हो तो। चलिए डिस्कस करते हैं। इसके अलावे कुछ और भी आप देख सकते हो, पांच पोस्ट है सुपरिटेंडेंट का, जूनियर असिस्टेंट का छः है, ऑफिस अटेंडेंट का सात है। तो सबके बारे में डिस्कस करते हैं। पहले तो आपको ये बता देते हैं कि ये कब से आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो, स्टार्टिंग डेट क्या रहने वाला है, लास्ट डेट क्या रहने वाला है। तो जो आपका ओपनिंग डेट है सबमिशन का, ऑनलाइन एप्लीकेशन का, वो आप लोग का सेवेंथ नवंबर है, यानी स्टार्ट हो चुका है। लास्ट डेट अगर कहा जाए, last date for submission of fee का कहा जाए तो ट्वेंटी एट्थ ऑफ नवंबर तक है, अट्ठाईस नवंबर तक फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो, पे कर सकते हो। और उनतीस नवंबर तक क्या है, आप लोग ऑनलाइन एप्लीकेशन का लास्ट डेट है। फी का अट्ठाईस तक है, उनतीस तक का आपका एप्लीकेशन का लास्ट डेट। और हाँ, सेवन दिसंबर तक आपको ये लास्ट डेट दिया गया, किस चीज़ का ये ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। Last date of submission of print out the application along the supporting document, यानी कि जब आप ऑनलाइन एप्लीकेशन को सबमिट करोगे तो सबमिट करोगे, उसमें सभी तरह का डॉक्यूमेंट वगैरह अपलोड करके सबमिट करोगे, उसको आपको पहले प्रिंट आउट निकालना है और प्रिंट आउट निकाल के स्पीड पोस्ट करना है आपको एनआईटी को, ये ध्यान रखना है। कब तक? सेवेंथ नवंबर तक, सात सॉरी ये उनतीस नवंबर तक आपने फॉर्म भर दिया, सात दिसंबर तक आपको प्रिंट आउट जो आप फॉर्म अप्लाई किए उसको प्रिंट आउट निकाल के आपको फिर क्या करना है, पोस्ट करना, स्पीड पोस्ट के थ्रू आप पोस्ट कर सकते हो, ठीक है, पोस्ट ऑफिस से। एड्रेस क्या रहने वाला है, देखो यहाँ पे अगर कहा जाए, यहाँ मेंशन करा गया है after successful online submission of application, a printout of the application from uh, form along with the self attested, उसमें सेल्फ अटेस्टेड कर लेना डॉक्यूमेंट वगैरह में, and proof payment is to be proof, वहाँ पे सब कुछ रहने वाला है। ये देख सकते हो एड्रेस रजिस्टर यहाँ पे national institute of technology Patna, Ashok Rajpath, Patna this this, by speed post कर सकते हो ओनली, जैसे मैंने कहा सेवन दिसंबर से पहले पहले तक आपको इसको कर लेना है, समझ गए ना। चलिए ये चीज ध्यान आप लोग को रखना है जो इंपॉर्टेंट था। चलिए अब बात करते हैं टेक्निकल असिस्टेंट में जो ग्यारह पोस्ट है किसके के लिए है, क्या क्या है और इसके लिए एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या मांगा गया है, चलो देखते हैं। अगर चलिए पहले हम लोग बात कर लेते हैं ना एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में। तो देख सकते हो ये आपका टेक्निकल असिस्टेंट है। इसमें सबसे पहले बात करें टेक्निकल असिस्टेंट कहा गया इन सिविल इंजीनियरिंग, जिसमें वैकेंसी एक है। क्या मांगा गया है क्वालिफिकेशन, तो अगर आप फर्स्ट क्लास और इक्विवेलेंट कोई ग्रेड में बी या B.Tech की हो सिविल इंजीनियरिंग से तो you can apply this form. और अगर आप बी B.Tech के अलावा अगर आप फर्स्ट क्लास Diploma भी किए हो सिविल इंजीनियरिंग से तब भी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पे डिजायरेबल एक्सपीरियंस मांगा गया, लेकिन डिजायरेबल मतलब आपके पास होगा तो अच्छी बात है, अगर नहीं है फिर भी आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो ये एसेंशियल नहीं बोला गया कि जो होना ही चाहिए, ये डिजायरेबल एक्सपीरियंस है, नहीं भी रहेगा फिर भी आप अप्लाई कर सकते हो। Similarly technical assistant electrical engineering का भी है, इसमें भी आपका जनरल के लिए एक है, एससी के लिए एक है, कुल मिला के दो है, जिसमें एसेंशियल क्वालिफिकेशन फिर से वही फर्स्ट क्लास अगर आप बी B.Tech किए हो इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग से तो आप अप्लाई कर सकते हो, और अगर आप फर्स्ट क्लास Diploma किए हो इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग से तब भी अप्लाई कर सकते हो। डिजायरेबल एक्सपीरियंस है मांगा गया, अगर आपके पास होगा तो मेंशन करना, अगर नहीं होगा तब भी कोई दिक्कत नहीं है। फिर केमिकल टेक्नोलॉजी में आपका एक है, इसमें भी फर्स्ट क्लास मांगा गया है Diploma और आई मीन केमिकल टेक्नोलॉजी है ना, तो बीएससी मांगा गया है, केमिस्ट्री में होना चाहिए या फिर मास्टर डिग्री होना चाहिए केमिस्ट्री में, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। और बात करते हैं टेक्निकल असिस्टेंट आपके सर, सर्वर और नेटवर्क में, इसमें अगर आपने बी B.Tech कर रखा कंप्यूटर साइंस से, है ना, या फिर आपने एमसीए कर रखा तो आप इसको अप्लाई कर सकते हो, या फिर अगर आप Diploma भी कर रखे हैं कंप्यूटर साइंस से फिर भी आप अप्लाई कर सकते हो। कुछ चीज़ें और कहा गया अगर आपके पास डिजायरेबल एक्सपीरियंस होगा तो बेटर आपको अप्रोच दिया जाएगा। और बात करते हैं टेक्निकल असिस्टेंट एमआईएस, इसमें क्या मांगा गया है, कंप्यूटर साइंस इसमें ही मांगा गया है, फिर एमसीए मांगा गया है। अगर आप बी B.Tech की हो फिर Diploma की हो कंप्यूटर साइंस से तो आप इस पोस्ट के लिए जा सकते हो। फिर आपका आ गया टेक्निकल असिस्टेंट हार्डवेयर में, जिसमें कंप्यूटर साइंस अगर आपका है या सीएम है बी B.Tech में, या फिर Diploma है बी B.Tech में, आई मीन Diploma है आपके कंप्यूटर साइंस में, तो आप इसके लिए जा सकते हो। फिर बात करते हैं क्या मेकाट्रॉनिक में, इसमें भी बी B.Tech मांगा गया है। अगर आप आ, किसी भी ग्रेजुएट डिग्री से आप किए हो, है ना, इक्विवेलेंट ग्रेड से किए हो तो आप जा सकते हो, या फिर आपने मैकेनिकल से कर रखा है या इलेक्ट्रॉनिक्स से कर रखा है या इलेक्ट्रिकल इंजीनियर से कर रखा है, तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो। फिर अगर बात करा जाए technical assistant mechanical mechanical engineering में, अगर आपने बी B.Tech कर रखा मैकेनिकल इंजीनियरिंग में या फिर फर्स्ट क्लास Diploma कर रखा मैकेनिकल इंजीनियरिंग में, तो आप इसके लिए जा सकते हो। देखो आप लोग एक चीज़ बोलिएगा सर जी वैकेंसी बहुत ही कम कम है, एक है, एक है, दो है। देखो अधिकतर बच्चे क्या करते हैं, जहाँ पे भीड़ ज़्यादा होता है वहाँ पे ज़्यादा अप्लाई करते हैं और वहाँ पर फाइट भी ज़्यादा होता है। इन सभी में अधिकतर स्टूडेंट करते ही नहीं क्योंकि सीरियस नहीं। आप खुद मुझे लग रहा है कि सौ बच्चे देखेंगे ना, उसमें दस बच्चे इसके लिए सीरियस होंगे और आपको रेगुलर जॉब मिल रहा है, सैलरी आपको जे लेवल का मिल रहा है, एनआईटी में आप काम करोगे, है ना, तो ऐसा तो है नहीं कि कल्चर का हटा दिया जाएगा, तो अच्छा। लेकिन होते क्या है ना, बच्चे बहुत ही सीरियस होते हैं सब के लिए, सीरियस बहुत ही कम होते हैं। तो आप प्लीज़ अगर आप इन सब में फुलफिल करते हो तो आप फटाफट जाके अप्लाई जरूर कर लेना, ठीक है। चलिए अब देखो टेक्नीशियन का बात करते हैं। वो जो था, अगर मैं बात करता हूँ इससे पहले वाला, इसमें जैसे मैंने कहा टेक्निकल असिस्टेंट में आप बी B.Tech और Diploma वाले कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। अब कुछ आईटीआई के लिए भी इसको लिए मैं बता देता हूँ। जैसे आपका कहा गया टेक्नीशियन इन वेबसाइट एक है, इसमें क्या कहा गया है, ट्वेल्थ अगर आप की हो साइंस से, है ना, या फिर आपने आईटीआई कर रखा है तो आप भर सकते हो। इसके अलावा अगर आपने Diploma भी कर रखा है थ्री ईयर का, है ना, diploma engineering for three year duration in relevant field, अगर इस फील्ड में टेक्निकल वेबसाइट में आप किए हो तो अप्लाई कर सकते हो। टेक्नीशियल एमआईएस में है, इसमें कौन आईटीआई बच्चा किया है अगर वो जा सकता है, फिर ट्वेल्थ आप किए हो तभी अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। या Diploma अगर इसी बैकग्राउंड में आप किए हो तो जा सकते हो। हार्डवेयर में अगर आपने Diploma कर रखा तो जा सकते हो, या फिर ट्वेल्थ किए हो तो जा सकते हो, फिर आईटीआई का तो जा सकते हो। नेटवर्क आपका टेक्निकल नेटवर्किंग में किए अगर आपका है तब भी जा सकते हो, इसमें भी आपका दो पोस्ट है। अगर बात करा जाए फिर से टेक्निकल मेकाट्रॉनिक में भी एक है, इसमें सेम आईटीआई या ट्वेल्थ या Diploma कर रखा तो आप जा सकते हो। फिर केमिकल टेक्नोलॉजी में अगर जा सकते हो एक है, इसमें भी ट्वेल्थ मांगा गया है। और, और कहा गया है अगर ट्वेल्थ हो फिर भी अप्लाई कर सकते हो, अगर आपने ट्वेल्थ नहीं, नहीं कर रखा, कोई कोई बच्चा डायरेक्ट टेंथ के बाद आईटीआई करता तब भी जा सकते हो। और अगर आपने सेकेंडरी में सिक्सटी परसेंट लाया प्लस आईटीआई क्या रखे हैं और दो साल का अप्रेंटिस सर्टिफिकेट है तभी अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। चलिए फिर यहाँ पे मेटल इंजीनियरिंग में भी जा सकते हो आप, इसके अलावा ई एस यू में जा सकते हो, इस तरह से टेक्नीशियन ई एस यू, कंप्यूटर्स यहाँ मैथमेटिकल एंड कंप्यूटिंग में जा सकते हो, सी एस ई में जा सकते हो। सबके लिए क्वालिफिकेशन सेम है, आईटीआई कर रखो या फिर आपने ट्वेल्थ कर रखा है सिक्सटी परसेंट से, या फिर आपने sixty percent twelfth I mean tenth plus आपने आईटीआई कर रखा तब भी जा सकते हो, ठीक है। तो टेंथ वाले बच्चों के लिए टेंथ प्लस आईटीआई वाले लिए केवल आईटीआई के लिए भी है और ट्वेल्थ के लिए भी है, ठीक है। उसी तरह सिविल में भी कहा गया अगर आपने Diploma कर रखा सिविल में या फिर आपने सेकेंडरी यानी कि टेक्निकल सिविल में जा सकते हो, ट्वेल्थ वाले बच्चे भी आईटीआई की आईटीआई भी और टेंथ प्लस आईटीआई भी और Diploma भी जा सकते हो। फिर एक आपका जूनियर असिस्टेंट का भी है, इसके लिए अगर बात करा जाए तो एसेंशियल क्वालिफिकेशन इसमें आप देख सकते हो चार दो छः पोस्ट है, है ना। इसमें आपको बोला गया टेंथ प्लस ट्वेल्थ अगर आपका है, है ना। साथ ही साथ यहाँ पे थोड़ा सा आपको टाइपिंग मांगा गया थ्री थर्टी फाइव आपके वर्ड पर मिनट का मांगा गया यहाँ पे, तो आप इसके लिए जा सकते हो।
ऑफिस अटेंडेंस का मांगा गया है, इसमें नंबर वैकेंसी की बात करा जाए तीन दो पाँच छः सात है, इसमें आपका ट्वेल्थ फिर से मांगा गया है, ठीक है। डिजायरेबल एक्सपीरियंस मांगा गया, अगर आपके पास होगा कम्युनिकेशन स्किल, रिकॉर्ड कीपिंग, तो इन सब के बेटर आपको मांगा जाएगा, ठीक है। फिर यहाँ पे देख सकते हो पांच पोस्ट यहाँ भी है, तो इन सब के लिए आप देख सकते हो एंड जा सकते हो, एलिजिबल हो। इसका अगर आपको पूरा का पूरा पीडीएफ पढ़ना है तो मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा। अप्लाई लिंक आपको डायरेक्ट चाहिए, सर कहाँ से अप्लाई करेंगे, तो इन दोनों मिलेगा आपको कहाँ पे, मुझे फॉलो करना पड़ेगा, Uttam Kumar Das Unacademy में मुझे फॉलो कर लेना, उत्तम कुमार सर्च करके, और उसके बाद मेरे कम्युनिटी में आके मुझे आप मैसेज करना है ना। क्या करना, मुझे मैसेज करना। जैसे आप मैसेज करोगे मैं आप लोग को इसका पीडीएफ दे दूंगा। आप मुझे बोलना कि सर जी जो बिहार में आया है टेक्निकल असिस्टेंट का, जूनियर असिस्टेंट का, इसका मुझे पीडीएफ दे दीजिए, तो मैं आप पीडीएफ और अप्लाई लिंक दोनों प्रोवाइड कर दूंगा। आप अच्छे से पढ़ के और अप्लाई कर लेना। और वो चीज़ ध्यान रखना कि आपको फॉर्म को अप्लाई करने के बाद आपको स्पीड पोस्ट भी करना, वो भूल मत जाना, सात दिसंबर तक, ठीक है। चलिए अब अगर आप कोई भी एजे का प्रिपरेशन करो टेक्निकल में, तो आप यहाँ पे अभी ऑफर चल रहा है, आज आप लोग का लास्ट डेट है ऑफर का, अप टू 52% तक अपना सेव कर सकते हो, है ना। साथ ही साथ चार मंथ का आपको एक्स्ट्रा एक्सटेंशन मिलेगा। जैसे ये प्लस फीचर्स है, पहली बात तो प्लस फीचर्स मतलब क्या होता है सर, आप केवल एक कोर्स के लिए नहीं, अनअकैडमी में जितने भी टेक्निकल कोर्स चल रहा है, SSC रे, आरआरबी, कोई और जेई जेई का चल रहा है, सबका सब सभी का सभी कोर्स में आप एक्सेस कर सकते हो। तो अगर आप सिक्स मंथ का लेते हो तो दो मंथ का एक्स्ट्रा एक्सटेंशन मिल जाएगा। अगर आप एक साल का यानी कि बारह मंथ का लेते हो तो थ्री मंथ का एक्स्ट्रा एक्सटेंशन मिल जाएगा। अगर आप 24 मंथ का लेते हो तो आपको यहाँ पे फोर मंथ एक्स्ट्रा मिल जाएगा एक्सटेंशन। और अगर आप देखोगे चौदह हज़ार प्राइस है, सिक्स मंथ का आपको केवल मिल रहा है अभी सात हज़ार के आसपास में। अगर बारह एक साल के लिए लेते हो तो सात सत्रह हज़ार है, केवल आठ हज़ार मिल जाएगा। और अगर चौबीस मंथ का है तो इसमें आपको केवल बारह हज़ार मिल जाएगा दो साल का एक्सटेंशन के साथ। इसके लिए कब मिलेगा आपको, जब आप यूज़ करोगे कोड उत्तम फाइव। अगर आप उत्तम फाइव को यूज़ करोगे तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। इसका बेनिफिट और है कि मैक्सिमम डिस्काउंट के साथ साथ मैं आप लोगों को कुछ और भी प्रोवाइड करूंगा। अगर आप किसी भी टेक्निकल एग्जाम का प्रिपरेशन करो, किसी भी बैकग्राउंड से बिलोंग करते हो, सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, तो मेरे पास ट्वेंटी के प्लस क्वेश्चन है, बीस हज़ार प्लस क्वेश्चन है, जो कि सारे के सारे इंडिया के सारे जितने भी ए एन जे का एग्जाम होता है सभी का क्वेश्चन विद सॉल्यूशन है मेरे पास पड़ा हुआ, तो मैं आप लोग को वो दे दूंगा, लेकिन उसके लिए आपको कोड यूज़ करना पड़ेगा उत्तम फाइव का। तो याद रखना, आप सिविल से हो, मैकेनिकल से, इलेक्ट्रिकल से हो, किसी से बिलोंग करते हो, तो आप अगर उत्तम फाइव यूज़ करते हो तो मैक्सिमम डिस्काउंट तो मिलेगा ही मिलेगा, साथ ही साथ आप लोग को ट्वेंटी के बीस हज़ार प्लस एमसी के सॉल्यूशन में प्रोवाइड करा दूंगा सारे ए जे का। चलिए इसके अलावा अगर मैं प्लस फीचर्स आपको पहले बता देता हूँ, प्लस फीचर्स क्या क्या मिल जाता है। प्लस फीचर में आपको अनलिमिटेड एक्सेस मिल जाएगा ऑल बैचेज और क्लासेस में। पीडीएफ जो मिलेगा, एक्सेस टू क्लास पीडीएफ आपके एजुकेटर के कम्युनिटी में मिल जाएगा। एक्सेस प्रैक्टिस क्वेश्चन, आपको ढेर सारा प्रैक्टिस क्वेश्चन मिलेगा, subject wise, topic wise, chapter wise, full length test मिलेगा, सब्जेक्ट वाइज टेस्ट मिलेगा, है ना। तो ये सब आपको टेस्ट सीरीज मिल जाएगा dedicated. Access to multiple age exam, आप सभी के एज जितने भी एज एग्जाम है सभी को आप मल्टीपल एग्जाम को एक्सेस कर सकते हो। नवंबर आज ही लास्ट डेट है, ध्यान रखिएगा, आज के बाद ये ऑफर जो आप लोग का खत्म हो जाएगा। इसके अलावा अगर बात करा जाए कि आप लोग का स्पेशल SSC JE के लिए फाउंडेशन बैच स्टार्ट हो, हो होने वाला है नवंबर, आपके अगर बात करा जाए 9 नवंबर से स्टार्ट होगा। ये बैच आपका सी है, पहला बैच ए था वो फुल हो चुका, बी बैच फुल हो चुका, ये सी बैच है। तो अगर आप SSC JE, केवल SSC JE के बैच को आप इनरोल करना चाहते हो तो इसके लिए भी जा सकते हो। इसके लिए भी uttam 5 का यूज़ करना, आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा डायरेक्ट आपके कोर्स का, ठीक है, SSC JE 2024 का या मैकेनिकल का और सिविल का एंड इलेक्ट्रिकल का, सभी में आप मेरा कोड यूज़ करोगे, क्योंकि आपको जैसे मैंने कहा 20 के प्लस एमसीक्यू जो क्वेश्चन है ना विद सॉल्यूशन, वो भी मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा ऑल एजे का, इंडिया के सारे स्टेट एजे का। हिंदी इंग्लिश में आपको रहने वाला है ये पूरा का पूरा कोर्स, ठीक है। ये मैकेनिकल वाला, इसी तरह इलेक्ट्रिकल सिविल का भी स्टार्ट हो चुका है थर्ड बैच, ठीक है। और अगर बात करा जाए, अभी आप लोग का एक बहुत ही अच्छा वैकेंसी और एक निकला है, 1 नवंबर से आप उसको अप्लाई कर सकते हो, है ना। ये पूरा का पूरा नवंबर में अप्लाई कर सकते हो। That is call your airport authority of India की तरफ से आ रहा है, जूनियर एग्जीक्यूटिव का, एयर ट्रैफिक कंट्रोलर का, जिसमें आप किसी भी ग्रेजुएट से अगर आप किए हो, है ना, तो आप अप्लाई कर सकते हो। इसका एज अगर कहा जाए 27 आपका कहा गया है, मैक्सिमम एज रखा गया है। और आप S T S C O B C से बिलोंग करते हो तो आपको एज रिलैक्सेशन भी मिलेगा 3 ईयर का, 5 ईयर का और 10 ईयर का। इसमें आपको पी एस यू लेवल का जॉब मिलने वाला है, पी एस यू लेवल का सैलरी मिलने वाला है, जिसमें आप लोग को स्टार्टिंग सैलरी तो 40 है, लेकिन इसमें एच आर डी ए को ऐड करके 80-90 हज़ार तक आपको पर मंथ जो है वो सैलरी मिलेगा स्टार्टिंग में, ठीक है। पोस्ट का बात करा जाए तो लगभग 500 पोस्ट है, किसी भी ग्रेजुएट से की हो, सिविल हो, मैकेनिकल हो, इलेक्ट्रिकल हो, इवन आप बीएससी वगैरह की हो तब भी आप अप्लाई कर सकते हो। इसका भी कंप्लीट आपको रिकॉर्डेड बैच मिल जाएगा। और ये जो बैच आप लोग का है, ये हम लोग के ऐसे फैकल्टी हैं, स्टार फैकल्टी है जो पढ़ाया जा रहा है, जो इससे पहले बैच को निकाल चुके हैं 2 टाइम, ठीक है, 2 टाइम सक्सेसफुली बैच को निकाल चुके हैं, 2 या 3 टाइम निकाल चुके हैं। तो यहाँ पे आपको जो कंटेंट मिलने वाला है वैसा कंटेंट मिलेगा, तो समझ सकते हो जो पहले निकाल चुके हैं, राइट। तो ये चीज़ है। हिंदी इंग्लिश में आपको पूरा कोर्स मिल जाएगा। टॉप फैकल्टी रहने वाले इंडिया के टॉप एजुकेटर आपको इसको पढ़ाएंगे। पूरा का पूरा कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से आपको सिलेबस को कवर किया जाएगा। फुल लेंथ आपको मॉक टेस्ट भी इसमें मिल जाएगा। इसके लिए भी कोड यूज करना uttam 5, मैक्सिमम डिस्काउंट आप लोग को मिल जाएगा। चलिए और मैं यहाँ पे बात कर लेता हूँ, अगर हाँ प्लस फीचर्स में क्या क्या मिल जाएगा। जब आप प्लस फीचर्स लेते हो तो आप क्लास के टाइम पे रेज हैंड कर सकते हो और अपना डाउट को पूछ सकते हो वॉइस नोट डाल के क्लास में ही। आपको क्लास हैंड आउट्स यानी तुरंत ही आपको विद इन 5 मिनट के बाद क्लास होने के बाद आपको नोट्स मिल जाता है पीडीएफ में, तो आपको क्लास में बनाने का कोई जरूरत नहीं है नोट्स का। इन क्लास पोल, आपको पोल क्रिएट किया जाता है, उसमें आप पार्टिसिपेट कर सकते हो, है ना, जिसमें आप देख सकते हो कि आपने कितना स्पीड आपने किसी भी क्वेश्चन का आंसर करा है, 3 सेकंड में करा, 10 सेकंड में करा है, सर जो टाइम दिए हैं और आप किस रैंक में आते हो, है ना, ऑल इंडिया रैंक में कि जितना स्टूडेंट लाइव देख रहे हैं मैं किस रैंक में लाइव कर रहा हूँ। डेली प्रैक्टिस प्रॉब्लम मिल जाता है, हर हर तरह का प्रॉब्लम मिल जाता है। एजुकेटर कम्युनिटी से आप वन बाय वन करके टॉक कर सकते हो, कोई भी दिक्कत अगर होता तो, है ना। आप learn live from the comfort from your home, आराम से घर बैठे आप पढ़ाई कर सकते हो। स्टडी मटेरियल आपको मिल जाता है पूरा का पूरा पीडीएफ फॉर्मेट में।
अनलिमिटेड एक्सेस मिलता है ऑल कोर्सेज में। प्लस का फीचर सबसे इंपॉर्टेंट ये खासियत हो जाता है, जैसे मैंने कहा कि SSC JE वाला, उसके लिए केवल आप SSC JE के लिए आप जा सकते हो कोर्स के लिए। लेकिन अगर आप इस प्लस कोर्स में जाते हो, स्टार्टिंग वाला अगर मैं बात करता हूँ, इस वाले में जाते हो, तो इसमें आप लोग को ऑल ए जेई का कोर्स में आप इनरोल कर सकते हो, टॉप एजुकेटर आपको साथ में मिल जाएगा। सिमिलरली अगर एयर ट्रैफिक कंट्रोल के लिए जाते हो, इसमें आप लोग को टॉप एजुकेटर मिलेगा, फुल ऑर्गेनाइज वे में आपको प्लानर में पूरा का पूरा सजाया हुआ आपको मिल जाएगा कोर्सेस वगैरह, टेस्ट सीरीज आप वगैरह आपको अनलिमिटेड प्रैक्टिस मिलेगा और बेस्ट क्लास एक्सपीरियंस आपको देखने को मिलेगा। 9 नवंबर तक लास्ट ऑफर है, आप uttam 5 का यूज़ करके मैक्सिमम डिस्काउंट ले सकते हो। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग को ये जो आप लोग अपडेट है पसंद है। इसी तरह का जो कोई भी और भी जॉब अपडेट होगा मैं आप लोग को लाते रहूँगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, मुझे Unacademy में फॉलो कर लेना, ताकि जो भी आप मैं जॉब अपडेट लेता हूँ उसका पीडीएफ का लिंक मैं आपको दे दूंगा एंड पीडीएफ मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा, ताकि अच्छी तरह से पढ़ के जज करके आप फॉर्म को अप्लाई कर पाओ। या फिर किसी तरह का और भी अगर आपको डाउट है तो फिर भी मैं आप लोग को हेल्प करूंगा, आप मुझे मैसेज करना। किसी भी तरह का दिक्कत है, गाइड कोई चाहिए, कोई गाइडेंस चाहिए, हमेशा बच्चे बोलते रहते हैं, तो मैं आप लोग को गाइड कर दूंगा, लेकिन उसके लिए मुझे फॉलो कर लेना Uttam Kumar Das, ठीक है, Uttam Kumar Das, मुझे Unacademy में फॉलो कर लेना और मैंने कम्युनिटी में आके मेरे से बात कर सकते हो। चलिए, thank you so much dear student, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट और एक जॉब अपडेट को लेकर। तब तक के लिए good bye and God bless you all, bye bye everyone.